अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं MA TUTOR. आज हम स्टार्ट करें मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन वेरिएबल को किस तरह मल्टीप्लाई करते हैं। ऐड एंड सब्ट्रैक्ट का पहले किया, मल्टीप्लिकेशन का करेंगे, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन का देख लेते हैं। तो उसमें देखें जो फार्मूला जो मल्टीप्लिकेशन का हमारे पास होता है वेरिएबल का, फॉर एग्जांपल इसे ए की पावर एन मल्टीप्लाई बाय ए की पावर एम, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये इक्वल होता है ए की पावर एन प्लस एम। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपके पास ये कहलाता है बेस और ये होता है पावर, ठीक है, ये जो ऊपर लिखे हुए इनको पावर कहते हैं। तो यहाँ पे ये है कि अगर आपके पास बेस सेम होंगे, बेस सेम होंगे, उनके पावर क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। जो भी पावर होगा, फॉर एग्जांपल एन आपके पास पावर है और एम दूसरे का पावर है, तो ये सिंपल आपके पास क्या हो जाएंगे, प्लस होंगे। तो ये मल्टीप्लाई का क्या है, सिंपल तरीका आपके पास ये होता है, ठीक है। तो हम इनके एग्जाम्पल कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास है फॉर एग्जांपल फोर ए मल्टीप्लाई बाय थ्री ए। तो इसमें हम क्या करेंगे, इनकी जो कोएफिशिएंट होंगे वेरिएबल के जो कोएफिशिएंट, उसको उसी तरह मल्टीप्लाई करें जिस तरह हम करते हैं। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। अब यहाँ पे देखें ए और यहाँ पे भी है, तो ए लिख लेंगे। इनकी पावर क्या होता है, कुछ नहीं है तो क्या है, यहाँ पे भी पावर वन है, यहाँ पे भी पावर वन है। तो आप क्या करेंगे, इनको ऐड कर देंगे वन प्लस वन, जो कि अब इक्वल होगा ट्वेल्व ए, एक और एक दो, ठीक है। तो ये अभी आपको प्रैक्टिस नहीं है, इसीलिए आपको सिंपल समझा रहा हूँ, बाद में आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो। आप एक ए को ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे, ए स्क्वायर आएंगे, क्योंकि जब आपके पास वन वन पावर है तो वो क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो अब सेकंड बात करते हैं, इसी तरह five A square multiply by three A square, तो ये क्या हो जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, एंड ये क्या है आपके पास ए, क्योंकि दोनों का बेस सेम है, बेस सेम है तो ए स्क्वायर ए स्क्वायर, तो मतलब पावर इनके क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। तो सिंपल आपके पास आ जाएगा फिफ्टीन, दो और दो कितने हो गए, चार हो जाएंगे, ठीक है। पावर को मल्टीप्लाई नहीं करना, ये बात अपने जहन में रखें, पावर मल्टीप्लाई नहीं होंगे, इनके पावर मल्टीप्लाई नहीं हो रहे हैं। अब यहाँ पे आप समझ रहे हो, फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक और समझा दूँ, ए की पावर थ्री मल्टीप्लाई बाय यहाँ पे टू, ठीक है। अब आप समझ रहे होंगे कि इसमें पावर मल्टीप्लाई हो रहा है, पावर मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, उसका कॉन्सेप्ट यहाँ से मैं आपको क्लियर कर दूंगा। अब देखें बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएंगे, हमने आगे ना आपको कहा अगर इस तरह आप पावर कह रहे हो, पावर मल्टीप्लाई हो रहा है तो थ्री टू सा क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। लेकिन अगर बात करें यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, हमने कहा इसका फार्मूला क्या होता है, पावर ऐड हो जाते हैं तो थ्री प्लस टू थ्री प्लस टू, तो क्या आ जाएगा, ए की पावर तीन और दो पाँच, तो इसकी पावर सिक्स नहीं आएगा, इसकी पावर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो हमेशा याद रखें जब भी आप अल्फ़ाबेट को अल्फ़ाबेट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो उनकी जो पावर होंगे वो आपस में क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, प्लस होंगे, ये याद रखें। अच्छा, फॉर एग्जांपल वेरिएबल चेंज हो, फाइव ए हो, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय टू बी हो, तो हमने क्योंकि आपको प्लस सब्ट्रैक्ट में याद होगा, ऐड और सब्ट्रैक्ट में हमने आपको ये कहा था कि अगर आपके पास वेरिएबल अलग-अलग हो तो आप उनको प्लस माइनस नहीं कर सकते, लेकिन आप उनको मल्टीप्लाई कर सकते हो, उनको मल्टीप्लाई आपस में कर सकते हो। किस तरह होंगे, तो फाइव टू ज़ा टेन होंगे, फाइव टू ज़ा टेन, और ये जो वेरिएबल है वो इसी तरह आ जाएंगे ए बी, इनके ऊपर कोई स्क्वायर वगैरह नहीं आएगा क्योंकि ये अलग-अलग वेरिएबल हैं। हम उस टाइम वेरिएबल की पावर को ऐड करेंगे तब जब आपके पास वेरिएबल क्या होंगे, सेम होंगे। अब यहाँ पे वेरिएबल अलग-अलग हैं, वो वेरिएबल इसी तरह आ जाएंगे। यहाँ पे सेम थे हमने लिखा, यहाँ पे सेम नहीं थे, इसीलिए हमने उनको अलग-अलग लिख लिया, ठीक है। और एग्जाम्पल देख लेते हैं, इसी तरह आपके पास आ जाए फाइव ए की पावर थ्री, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय फोर ए की पावर फाइव प्लस सिक्स ए की power two and multiply by seven, seven two की पावर ए की पावर सिक्स, ठीक है। ये हमारे पास क्वेश्चन है। इसमें अगर आप देखें तो इसमें ये के बीच में माइनस लगा हुआ है, बीच में क्या है, माइनस है। तो ये बात याद रखें, डी एम एस रूल के मुताबिक सबसे पहले डिवाइड होगा, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन होगा, उसके बाद ऐड होगा और उसके बाद क्या होता है, सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट होता है। डिवाइड, मल्टीप्लिकेशन, ऐड, सब्ट्रैक्ट, ये मैथ का क्या होता है बेसिक, ये आपके पास रूल्स होता है, ये पता होना चाहिए। तो सबसे पहले क्योंकि डिवाइड नहीं है इसमें मल्टीप्लाई, तो सबसे पहले मल्टीप्लाई होगा, फिर लास्ट में सब्ट्रैक्ट होगा, लास्ट में सब्ट्रैक्ट होगा, पहले मल्टीप्लिकेशन करना है। तो मल्टीप्लाई करने, मल्टीप्लाई का रूल क्या होता है, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ये ट्वेंटी आ गया। अब क्या होता है, पावर एड होंगे, तो अब यहाँ पे डायरेक्ट करें, जब आपकी प्रैक्टिस हो जाए तो आप इसको डायरेक्ट कर सकते हो कि ए, अब इसका पावर एट आ जाएगा। एट कैसे आया, तीन और पाँच कितने होते हैं, आठ हो गए, माइनस सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, इनकी पावर क्या हो जाएगा, छः और दो आठ, तो ए की पावर क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखें अल्फ़ाबेट पावर सेम है तो ये एक दूसरे से प्लस माइनस हो सकते हैं। तो ट्वेंटी में से आप ट्वेल्व निकालेंगे कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा और ए की पावर एट आ जाएगा। ये सिंपल आपका आंसर है। तो इस तरीके से आप इनको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है।
ठीक है। तो इस बात को याद रखें, जब भी आप कोई अल्फ़ाबेट को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो उनको मल्टीप्लाई करने से क्या होता है, उनकी पावर ऐड होते हैं, उनकी पावर मल्टीप्लाई नहीं होते। इस तरह आप थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव कर रहे हो तो इस तरह नहीं होता है। यही चीज़ें हमें पता नहीं होते, हम मिस्टेक कर लेते हैं। तो इन चीज़ों को क्या करें, समझें, ठीक है। आज के लिए इतने, ठीक है। तो इसी तरह बस ये फार्मूला आपको याद होना चाहिए कि आपके पास पावर अगर सेम है तो आप उनको क्या करेंगे, आपस में पावर को प्लस कर देंगे, मल्टीप्लाई नहीं करना है, पावर को प्लस करना है, और वो अल्फ़ाबेट जो बेस है वो एक ही मर्तबा लिखेंगे, दो मर्तबा नहीं लिखेंगे। अगर आपके पास अलग-अलग होंगे, ठीक है, तो सिंपल आप उनको इसी तरह लिखेंगे, उनकी पावर को इसी तरह आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे, ए मल्टीप्लाई बाय बी, तो ये इसी तरह लिखा जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में।